तो दोस्तों welcome है आप लोगों का मेरी एक और बिल्कुल न्यू वीडियो में। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है ये तो बहुत ही ज़्यादा कमाल की होगी, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर आप लोगों को एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, उसका आंसर भी पूरे तरीके से क्लियर हो जाएगा। बहुत से लोगों ने मुझे इस वीडियो के बारे में कहा भी था कि यार तब पे वीडियो बनाओ जब वाई वन जिंदा था और तब वाओ क्लैन क्या गू क्लैन से ज़्यादा पावरफुल था या गू क्लैन उस वक्त भी ज़्यादा पावरफुल था। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम लोग ना इसी टॉपिक के ऊपर बिल्कुल डिटेल से बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि इन दोनों में से ना उस वक्त एशियन टाइम में कौन ज़्यादा पावरफुल था, क्योंकि अब के हिसाब से तो जो वाओ क्लैन है वो बहुत ही ज़्यादा वीक है। आगे जब वाओ दाऊदी बन जाएगा तब वाओ दोबारा ताकतवर कर देगा वाओ क्लैन को, और उस वक्त ना जो वाओ क्लैन होगा वो गू क्लैन से ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। अब हम लोग बात ये कर लेते हैं कि यार जब वाओ वन जिंदा तब गू क्लैन से ज़्यादा पावरफुल था कि या वीक था वाओ क्लैन। तो दोस्तों अब हम लोग ना इस वीडियो को शुरू करने से पहले ना मैं आप लोगों को ना एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ। तो दोस्तों पहले ना बहुत से लोग ना मुझसे ये सवाल भी कर रहे थे कि यार ये जो वाओ क्लैन है इसका गू क्लैन के साथ आखिर का रिलेशनशिप क्या है। तो दोस्तों इसके अंदर भी आप लोग का जो आंसर है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और आप लोग को इसका आंसर भी मिल जाएगा आखिरकार जो वाओ क्लैन और जो गू क्लैन है इनका आपस में रिलेशनशिप क्या है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है इस टाइम ना जो गू क्लैन है वो ना पूरे के पूरे दाओक्यू कॉन्टिनेंट में ना बहुत ही ज़्यादा पावरफुल क्लैन है। यहाँ तक कि जो गू क्लैन है वो ना सेकंड नंबर पे पावरफुल क्लैन आ रहा है, क्योंकि जो पहला नंबर है वो तो हुन क्लैन का ही है। और इसके अलावा ना जो विया का क्लैन है वो भी पावरफुल है, मगर इस टाइम ना जो विया का क्लैन है वो ना इतना पावरफुल नहीं है कि गू क्लैन का मुकाबला कर पाए। यहाँ तक कि जो विया का क्लैन है वो इतना पावरफुल भी नहीं है, वो ना एशियन क्लैन में से किसी वीक क्लैन का ही मुकाबला कर पाए, क्योंकि जो एशियन क्लैन है ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थे। इसकी वजह यह है क्योंकि जो विया का फादर है वो अभी नहीं है, अगर विया का फादर आ जाता है ना तब जो गू क्लैन है वो भी पीछे हो जाएगा, क्योंकि जो विया का फादर है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। तो दोस्तों अगर बात करें एशियन टाइम में, तो एशियन टाइम में भी जो गू क्लैन था इसके पास ना डॉ शेंग लेवल का फिर एक ही वॉरियर था और वो गो युआन ही था, क्योंकि जो गो युआन था इसकी जो ब्लड लाइन थी वो बहुत ही ज़्यादा प्योर थी और यही डॉ शेंग लेवल की नाइन स्टार की पीक पे गया है। और इसके अलावा गू क्लैन में और कोई भी इतना पावरफुल नहीं था कि वो डॉ शेंग लेवल की नाइन स्टार की पीक पर जा पाए। हाँ गू क्लैन के पास बहुत से पावरफुल एल्डर्स भी थे, मगर फिर भी डॉ शेंग नाइन स्टार का कोई भी एल्डर नहीं था गू क्लैन के पास। अगर हम दूसरी तरफ वाओ क्लैन की बात करें तो एशियन टाइम में तो वाओ क्लैन सब क्लैन का बाप था, ये पहले नंबर पे सबसे ज़्यादा पावरफुल था। यहाँ तक कि जो गू क्लैन और जो हुन क्लैन है वो भी इसके सामने दब के रहते थे और कभी भी इसके सामने सर उठाने की हिम्मत नहीं करते थे। तो अब आप लोगों को पता चल ही चुका है कि जो वाओ क्लैन है वो कितना ज़्यादा पावरफुल था। और इसके अलावा वाओ क्लैन के अंदर टोटल दो से तीन ना नाइन स्टार के वॉरियर भी थे, डॉ शेंग नाइन स्टार के वॉरियर। ये ना समझ लेना मैं डू वुन या डू वोंग बोल रहा हूँ। और इसके अलावा जो वाई वन था वो तो था ही सही, और वाई वन कोई नॉर्मल डॉ शेंग की नाइन स्टार का पीक का वॉरियर नहीं था, वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था। यार आप लोग इस बात से एग्जाम्पल ले लो, वो जो बंदा था उसने अकेले अपने पावर के जरिए, सिर्फ अपनी पावर के जरिए तीन हेवनली फ्लेम को दबा के रखा हुआ था और वो भी एक ही बॉडी के अंदर रखा हुआ था। पूरे के पूरे दाव के कॉन्टिनेंट में किसी की भी इतनी हिम्मत नहीं है कि वो तीन हेवनली फ्लेम को ना एक ही बॉडी के अंदर दबा के रख सके। फ्लेम मंत्र के बगैर तो ये काम करना नामुमकिन से भी नामुमकिन है, क्योंकि ये जो पावर है ना हेवनली फ्लेम की बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होती है और उसे अपना बॉडी को डिस्ट्रॉय कर देती है। मगर फिर भी जो फायर वन था उसने तीनों के तीनों जो हेवनली फ्लेम थी ना उनको अपनी बॉडी के अंदर दबा के रखा हुआ था, दबा के तो रखा हुआ था, यहाँ तक कि उनकी जो फ्लेम थी ना उनको भी यूज कर लेता था। यहाँ तक कि वो जो थ्री मिफ्टी ऑफ चेंज है उनको भी उन्हीं फ्लेम्स की हेल्प की वजह से ही बनाया गया था। तो दोस्तों इस बात से तो आप लोग खुद ही समझ चुके होंगे जो वाई वन है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था। अगर वाई वन की फाइट ना गो युआन के साथ हो जाए ना तो वाई वन चुटकियों में गो युआन को हरा देगा।
बात करें इनके क्लैन की तो वाओ क्लैन फिर भी आगे आ रहा है, क्योंकि वाओ क्लैन के पास ना दो से तीन ना डॉ शेंग लेवल के वॉरियर थे, मगर जो गु क्लैन था उसके पास ऐसा कुछ भी नहीं था। और जो उस वक्त ना जो वाओ चैन था ना, इसका जो पावर लेवल था ये बहुत ही ज़्यादा था, क्योंकि इसका उस वक्त ना जो पावर लेवल था वो भी डॉ शेंग की एट स्टार या नाइन स्टार के करीब आ रहा था। इस वजह से क्योंकि उस टाइम ना जो वाओ क्लैन जो ब्लड लाइन थी वो बिल्कुल ठीक और प्योर थी, इस वजह से इसका पावर लेवल बहुत ही ज़्यादा था। जब ये फ्लेम को लेने जाता है तब जो फ्लेम होते हैं वो ना इसका जो पावर लेवल होता है उसको बहुत ही ज़्यादा सप्रेस कर देती है और बहुत ही ज़्यादा दबा देती है, जिस वजह से इसका जो पावर लेवल होता है वो ना डॉ शेंग की फाइव स्टार पे आ जाता है। वरना ये अगर पहली वाली फॉर्म में होता ना तो ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता। और वाओ चैन का सबसे बड़ा रिग्रेट भी इसी बात का है कि उस वक्त ना ये ना अपना जो भाई था ना उसके साथ नहीं था। अगर ये होता ना तब हुन क्लैन पे अटैक करने की हिम्मत भी ना करता, क्योंकि दो डॉ शेंग लेवल के बहुत ही ज़्यादा पावरफुल वॉरियर से कौन फाइट करेगा। लेकिन जो ये होता है ये ना फ्लेम की लालच में ना वहाँ से चला जाता है, जिस वजह से ना जो हुन क्लैन है वो ना इनके क्लैन के ऊपर अटैक कर देता है। अब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे ये आता है कि अगर यार वाओ क्लैन ना गु क्लैन से ज़्यादा पावरफुल था तब तो इन दोनों को ना एक दूसरे का कॉम्पिटिटर होना चाहिए था, मगर ये उस वक्त भी ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे दोस्त थे और आपस में भाइयों की तरह रहते थे। तो दोस्तों इसकी एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी वजह है, क्योंकि ये जो गोजुआन था ना इसकी जो बहन थी उसकी शादी ना असल में ना वान से हुई पड़ी थी, यानी एक तरीके से ना ये जो गोजुआन है ना ये ना वाओ क्लैन के साथ ना फैमिली रिलेशनशिप में था, और इसकी जो बहन थी उसकी जो शादी थी वो ना वान के साथ हुई थी। और आप लोगों की कंफ्यूजन दूर करते हुए मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं, ये जो वान है ये ना जो वाओ यानफ का दादा नहीं है बल्कि दादे के दादे का दादा है। तो आप लोग खुद ही समझो ये कितना ज़्यादा पुराना है। और जो गो युवान है उसकी जो एज है वो भी वान के बराबर की है, यानी ये जो गो युवान और जो वान है इन दोनों की जो एज है वो बिल्कुल सेम ही है। और इसके अलावा ना जो गो युवान था इसकी जो बहन थी ना उसकी जो शादी थी वो ना वान के साथ होती है। और उस वक्त ना जाहिर सी बात है वाओ क्लैन बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था, तो गु क्लैन को लालच थी कि यार अच्छा है कि हमारी जो क्लैन की लड़की है वो ना इनके क्लैन में चली जाए, जिस वजह से इन दोनों क्लैन के रिलेशनशिप भी अच्छे हो जाएंगे, ताकि अगर कोई एक किसी पे अटैक करे ना तो दूसरा आके उसको बचाने आ जाए। मगर एंड टाइम पे ना जो गु क्लैन होता है वो ना ये हरकत नहीं करता, यानी जो वाओ क्लैन उसको बचाने के लिए नहीं जाता और वहाँ से चला जाता है। इस वजह से जो वाओ वान होता है वो इससे बहुत ही ज़्यादा नाराज़ होता है। उस टाइम ना जो वाओ क्लैन था वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था और जो गु क्लैन था वो ना वाओ क्लैन से ज़रा वीक था। इस वजह से ना जो गु क्लैन है वो ना फ़ौरन से ना अपने जो क्लैन होते हैं ना यानी जो फुनेर की आंटी होती है उसकी शादी ना वाओ वान के साथ कर देते हैं, क्योंकि जो फुनेर की जो आंटी होती है उसकी जो एज होती है वो भी वाओ वान के आस पास की होती है। इस वजह से इन दोनों का जो मैच होता है वो अच्छा बैठता है। इस वजह से तो जब novel या donghua की शुरुआत होती है हम लोग ना फुनेर को देखते हैं जो ना वाओ क्लैन के अंदर ही होती है, क्योंकि एक तरीके से ना ये ना वुनेर की जो आंटी होती है ये ना उसी का ही घर होता है। इस वजह से ना जो वुनेर होती है वो ना इस क्लैन के अंदर आती जाती रहती है। तो अब आप लोग समझ ही गए हो कि वाओ क्लैन और गु क्लैन का रिलेशनशिप कितना ज़्यादा क्लोज है। और एक तरीके से ना जो वुनेर है ना उसका जो रिलेशनशिप है वो वाओ यान से बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, और अगर एज की बात करें तो दोनों की बराबर है, मगर रिलेशनशिप के मामले में ना वुनेर वाओ यान से बड़ी है बहुत।
यानी ये एक तरीके की ना ज़ाओयान की ना आंटी भी लगती है और कज़न भी लगती है। बस मुझे एक बात कभी समझ नहीं आती, ये जो कमीना गो युआन है आखिरकार ये शादी कब जाए करता है, क्योंकि ये जो वुन है इसकी जो एज है वो ना ज़ाओयान के बराबर की है, तो इसका मतलब है ये ना तभी पैदा होती है जब ज़ाओयान ही पैदा होता है। मगर जो गो युआन खुद है इसकी जो एज है वो तो बहुत ही ज़्यादा बड़ी है, यहाँ तक कि ज़ाओयान की एज के बराबर का है। तो यार ये इतनी ज़्यादा देर बाद जाके शादी करता है और अपनी बहन की शादी पहले करवा देता है पकड़ के। तो दोस्तों इस तरीके से अब आप लोगों को पता चल ही चुका होगा कि ये जो गो युआन है और ये जो ना ज़ाओयान है इनका जो रिलेशनशिप है वो कितना ज़्यादा क्लोज वाला था, और इसके अलावा वाओ क्लैन और गू क्लैन कितने ज़्यादा करीबी थे। बस फर्क इतना है कि ये जो वाओ क्लैन है ये ना वीक हो जाता है और जो गू क्लैन है वो वैसे का वैसा पावरफुल ही रहता है। इस वजह से जो वाओ क्लैन होता है इसकी जो इज्जत होती है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। अब बहुत से लोग ना मुझे कमेंट करके यही पूछेंगे कि यार ये जो फुनर की जो आंटी ये कहाँ गई है, यानी ये जो वाओ वान की जो वाइफ है ये कहाँ गई है। तो दोस्तों ये ना वाओ वान से ही पहले मारी जाती है और ये शायद किसी बीमारी की वजह से मरती है। इसके अलावा ना ये जो फुनर की जो आंटी थी इसका जो लेवल था वो भी डॉ शैंग पर ही था और आप लोग को वाओ वान का तो लेवल पता ही है। और उस वक्त ना जो वाओ वान था इसका जो लेवल था ये ना हाफ दाऊदी पे था, यानी इस वजह से जो वाओ वान है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था क्योंकि इसका लेवल हाफ दाऊदी पे था। और ये बात मैं नहीं कह रहा, ये novel के अंदर भी लिखी हुई है कि वाओ वान का लेवल हाफ दाऊदी पे था, यानी ये आधा गोड था। तो अब आप लोग समझ जाओ कि इनके बीच में गैप कितना ज़्यादा बड़ा है। और उस वक्त ना अगर वाओ क्लैन की ब्लड लाइन डिस्ट्रॉय ना होती ना तो आज भी जो वाओ क्लैन है वो ना पूरे के पूरे दोक्यू कॉन्टिनेंट में सबसे ज़्यादा पावरफुल होता और कभी हाल ऑफ सोल जैसी ब्रांच बनती ना, क्योंकि जाहिर सी बात है वाओ वान के होते हुए तो हुन क्लैन की इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो हाल ऑफ सोल को बना पाए। और गो युआन की बारी हुन क्लैन को पता था कि ये हमारे मामले में बोलेगा ही नहीं, ये अपने काम से काम ही रखता है। और इस वजह से ना जो हुन क्लैन था वो ना हाल ऑफ सोल को क्रिएट करता है। मगर जब वाओ वान जिंदा होता है ना तब हाल ऑफ सोल जैसी कोई ब्रांच थी नहीं, सिर्फ हुन क्लैन था, हाल ऑफ सोल नहीं था। तो दोस्तों अब आप लोगों को पता चल ही चुका है कि जो वाओ क्लैन है वो ना गू क्लैन से बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था एशियन टाइम में, लेकिन जब वाओ क्लैन की ब्लड लाइन खत्म हो जाती है तो वो गू क्लैन से बहुत ही ज़्यादा वीक हो जाता है। मगर जैसे ही जो वाओ है ना वो ना दाऊदी पे चला जाता है तो उनकी जो ब्लड लाइन होती है वो पूरे क्लैन की दोबारा एक्टिवेट हो जाती है, जिस वजह से उनके जो कल्टीवेशन लेवल होते हैं वो ना दोबारा से इंक्रीज कर जाते हैं। तो दोस्तों अब मैं ये सोचूं कि जो नेक्स्ट वीडियो है ना उसके बीच में ना जो वाओ क्लैन है और जो विया का क्लैन है इनके बीच में आपस में कंपेरिजन करते हैं और ये बताते हैं कि जो विया का क्लैन ज़्यादा पावरफुल है या वाओ क्लैन ज़्यादा पावरफुल है, क्योंकि आप मानो या ना मानो जो विया का फादर है वो भी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और किसी नॉर्मल डॉ शैंग की नाइन स्टार का पीक का वॉरियर उसको हरा भी नहीं सकता। यहाँ तक कि जो गो युआन है उसके लिए भी उसको हराना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, एक तरीके से आप लोग नामुमकिन भी कह ही सकते हो, क्योंकि जो विया का जो क्लैन है ना इसके पास ना ड्रैगन की ब्लड लाइन भी है और जाहिर सी बात है एक बीफ ब्लड लाइन है और बीफ ब्लड लाइन बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होती है, इस वजह से ना इनके पास ना प्लस पॉइंट भी है। और नेक्स्ट वीडियो में इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि वाई वन के बाद जो विया का क्लैन था क्या वो था, यानी जो विया का फादर है क्या वो भी था वहाँ पर। तो ये जो सारे क्वेश्चन के आंसर है ना ये ना आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो पे मिलेंगे। तो दोस्तों आज की जो वीडियो थी वो ना यहीं तक थी।
दोस्तों अगर आप लोग ना Against The Gods के सारे पार्ट शुरू से देखना चाहते हो तो उसको मैं अपने थर्ड चैनल पे एक्सप्लेन करूँ, उसका जो लिंक है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। इसके अलावा आप वो वीडियो देखना चाहते हो जब वांग यी ना अपने जो फादर और जो मदर है उनका बदला लेता है, यानी अपने पूरे के पूरे क्लैन का बदला लेता है, तो उसकी जो वीडियो है उसको मैं वीडियो के एंड स्क्रीन पर लगा दूंगा। तो दोस्तों मानो या ना मानो वांग यी बहुत ही ज़्यादा कमाल के तरीके से बदला लेता है, मुझे तो देख के ठंडक मिल गई है। तो दोस्तों अगर आप लोग वो वीडियो भी देखना चाहते हो तो वो वीडियो भी आप लोगों को ना वीडियो के एंड स्क्रीन पर मिल जाएगी। तो दोस्तों अब मैं मिलता हूँ आप लोगों से बिल्कुल एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अच्छे से ख्याल रखना।